आप सब का दिल से स्वागत करना चाहता हूं और समझना चाहता हूं कि आपको इन कानूनों से क्या नुक्सान होगा नमस्कार भीया थोड़ा बताईए भीया आपको क्या लगता है इन कानूनों के बारे में कानून बिल्कुल लंधा कानून है सर यहां गरीब का सोसन हो रहा है किसान का सोसन हो रहा है सर इस विदेख से ना किसी जनता का भला होने वाला है ना सेथकरी वर्ग का कुण सा भला होने वाला है इस विदेख से श्रिप कंपनियों और अंबानी अंदानी जैसे लोगों का ही यहां पर सबसे आधिक जिव कास्तकार है उनकी आत्मात्य हुई है इस अध्यादेश से किसान को फाइदा होना है तो यह MSP के लिए कानूर क्यों नहीं बनाते जी आपको यह डर क्यों लग रहा है कि MSP जाहेगी अगर इनो नहीं यह शिर्फ के गालंटी जाहे हो MSP की अगर क कोई कम रेट पर कोई खरीदेगा कोई कुछ एजनसी है कोई किसान तो उनको दंड निया अपराद माने जाहे जो भी हम उत्पादन जैसे एकादी कंपनी ने ले के गए, तो हम उन्हें ने पैसा नहीं दिया, तो हम उनके रिलाइस वाली के घर पर जाके रोख नए सकते, वो फो हमको दंडे मार वाहां से, हम तो ढूग गए ना मर गए ना, फिर का खाने वाले, जा करने वाले? और वो जब अपना भाल खरीदेंगे किसानों का, तो वो आपको चार दुपर, टीपर, तीन गुना, चार गुना भाव में बेचेंगे, यह ऐसा इस इंडिया कंपनी का कारवार था, उची टाइप का कारवार आज आने की गुंजाईश लग रही है, 100% वैसे ही होगा, आपक काल तो हब आजाएंगे, कारवार जगत के आथो जिब इसको बेचा जाएगा, जो वैपारी है, उस हमको एड़ान पैसा कुछ काम परता था तो लेते थे, अब पैसा भी देना बंद कर दिये, हम धान नहीं लेंगे, यहू नहीं लेंगे, कम पैसा काइसा देंगी, जो पि बेचने लग रहे हैं, एरपोर्ट हूं को बेच रहे हैं, रेलवे को बेच रहे हैं, बिजली को बेच रहे हैं, छोड़नी रहे हैं किसी चीज़ को, यह एक दरदर की बटकाने के वाड़े काम है, यह इन लोगों को जोनों मजदूर बनाने चाते हैं, जंगताने तो यह ज आज सिर्फ देश के युवा को रोजगार को जो किसानों को बचाने का अगर को जर्गिया है लोगों को तो सिर्फ और शिर्फ राउ दिखाए दे रहा है जी आज महात्मा गांधी अगर जिन्दा होते हैं इसका विरोध करना ही पड़ेगा किसानों के लिए हिंदुस्तान के भविश्य के लिए किसान की अवाज युवा में है किसान की अवाज सेना में है पुलीस में है किसान की अवाज में बहुत दम है और इसी अवाज का प्रयोग करके हिंदुस्तान ने हाज़ादी ली थे किसान की आवास से हिंदुस्तान आज़ाद होगा और पर आज किसान की आवास新 मुस्तान आज़ाद होगा